आज हम बात करने वाले हैं कि 2024 में रिलीज हुई 10 HIGHEST GROSSING MOVIES के बारे में। नंबर 10 पर है क्राउ। इस फिल्म के लीड रोल में तब्बू, करीना कपूर और कृति सेनोन थे। फिल्म का बजट 75 करोड़ का था और इस फिल्म ने पूरी दुनिया भर में 160 करोड़ का कलेक्शन किया था। उसके बाद नंबर 9 पर है द गोट लाइफ। इस फिल्म का बजट 80 करोड़ का था और इस फिल्म ने 161 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। नंबर आठ पर है रायान। इस फिल्म के लीड रोल में धनुष थे और फिल्म का बजट 100 करोड़ था और इस फिल्म में एक करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया है। नंबर सात पर है गुंटूर कारम। महेश बाबू की एक और फ्लॉप मूवी जिसका बजट 200 करोड़ का था और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ का कलेक्शन किया है। नंबर छह पर है शैतान। अजय देवगन की इस रीमेक फिल्म ने बवाल मचा दिया था। 60 करोड़ में बनी इस फिल्म ने 210 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लिया था। नंबर पांच पर है मंजुम्मल बॉयज। 20 करोड़ के बजट में बनी ये मूवी 242 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। नंबर चार पर है ऋतिक रोशन की फिल्म फाइटर। इस मूवी को सिद्धार्थ आनंद ने डायरेक्ट किया है, लेकिन फिर भी 250 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने मात्र 340 करोड़ ही कलेक्शन कर पाई। नंबर तीन हनुमान। मूवी का बजट मात्र 25 करोड़ का था और इस फिल्म ने पूरे 350 करोड़ का कलेक्शन किया है। नंबर दो पर है स्त्री टू। ये एक हॉरर कॉमेडी फिल्म है और फिल्म का बजट मात्र 50 करोड़ का है और अभी तक यह मूवी 660 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है। उसके बाद नंबर एक पर है प्रभास की फिल्म कल्कि 2898 एडी। यह फिल्म एक साइंस फिक्शन मूवी है और 600 करोड़ में बनी इस फिल्म ने 1200 करोड़ से भी ज्यादा की कलेक्शन कर लिया है।